हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में बिहार सचिवालय के लिए आप प्लेटफॉर्म वॉल्यूम थर्ड का प्रैक्टिस सेट देख रहे हो। इससे पहले आप लोगों को वन टू सेवन का क्लास दिया जा चुका है। बिहार सचिवालय के लिए और भी काफ़ी सारा मटेरियल आपके लिए है, आप प्ले लिस्ट आकर चेक कर लीजिएगा। आज के इस क्लास का क्वेश्चन नंबर 46 से स्टार्ट करने से पहले लास्ट वाले क्लास में आप लोगों से एक सवाल पूछा गया था, उसका सही जवाब आप पहले समझ लीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? आप में से काफ़ी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया था, 8 सितंबर को। क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जो साक्षरता दिवस है मनता है। इसके अलावा अगर आप जानना चाहें तो देखिए, सितंबर मंथ में 16 सितंबर को विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस, 27 को विश्व पर्यटन दिवस, सितंबर में फर्स्ट से लेकर के जो यानी कि पहला वीक होता है ना, फर्स्ट से सेवन तक राष्ट्रीय पोषण सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। सेकेंड सितंबर का बात करेंगे तो विश्व नारियल दिवस होता है। 14 सितंबर को क्या होता है याद करिए, हिंदी दिवस मनाया जाता है। इन सबको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। आज का क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता, अस्पताल और दवाइयाँ, इन सब में से किसकी बताइएगा कि एक प्रविष्टि है। ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा राइट आंसर, राज्य सूची का होता है, सही जवाब है। समझिए, राज्य सूची के अंतर्गत ऐसे सब्जेक्ट को रखे गए हैं जिस पर कि राज्य के जो विधानमंडल है ना वो कानून बना सकते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। सामान्य कंडीशन में राज्य सूची पर संसद कानून नहीं बनाते हैं, बट कुछ कुछ ऐसे सब्जेक्ट रखे गए हैं जिस पर कि राज्य और केंद्र दोनों भी बना सकते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए 47 कह रहे हैं भारतीय संविधान के तहत मौलिक कर्तव्यों को किस अनुच्छेद के तहत रखा गया है? ऑप्शन ए राइट आंसर, अनुच्छेद इक्यावन के ए के तहत भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य को रखा गया है। अगर पूछेगा यह कहाँ से, तो भारत में जो है ना मूल कर्तव्य जो पहले का सोवियत संघ था उसी के संविधान से लिया गया है। नंबर 48, संविधान के अनुच्छेद 80 के तहत राष्ट्रपति के पास विज्ञान, कला, साहित्य या समाज सेवा से संबंधित विशेष विज्ञान, विशेष ज्ञान और व्यवहारिक अनुभव रखने वाले व्यक्तियों में से कितने व्यक्तियों को राज्यसभा में मनो-, मनोनीत किए जाने का प्रावधान है? Option number D right answer, 12 लोग को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। अनुच्छेद 48 ए के तहत पर्यावरण और वन और वन्यजीव की सुरक्षा और संरक्षण को भारत के संविधान में निम्न द्वारा शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन के तहत किया गया है, जो कि 1976 में हुआ था। इन चारों में से किसका कहना था कि लोक सेवकों को राजनीतिक उदासीनता का कार्यक्रम उदासीनता नहीं मान लेना चाहिए? ऑप्शन नंबर आपका A right answer, Paul H Appleby का कहा गया है, यह कथन है, ठीक है।
संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष का नाम ऑप्शन नंबर बी अंबेडकर साहब रहे थे। अनुसूचित जातियों के लिए अलग राष्ट्रीय आयोग निम्न वर्ष में अस्तित्व में आया था, कब आया था? ऑप्शन ए राइट आंसर वर्ष 2004 में आया था। बांडुंग सम्मेलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप क्लास को रोक लेंगे। ऑप्शन आपका डी राइट आंसर गैर गठबंधन आंदोलन के लिए रास्ता आगे बढ़ाने के लिए रहा था। इस सम्मेलन में ना भारत के जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति उस वक्त थे अब्दुल नासिर करके, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे सुकर्णो और युगोस्लावा जो स्लाविया है इसके राष्ट्रपति मार्शल टीटो करके थे। ये सारे हिस्सा लिए थे, इसे आप ध्यान रखिएगा। भारत के बारे में आपको ध्यान रखना है, पूछा पूछा जा सकता है कौन से प्रधानमंत्री थे, किसके कार्यकाल में टाइम पीरियड में हुआ था, नेहरू रहे थे, ध्यान रखिएगा। शून्य बेस बजट के निर्माता कौन है? Option number B right answer Peter A Pyhrr. Maldives की आधिकारिक भाषा क्या है? ऑप्शन ए आपका राइट आंसर, मालदीव की आधिकारिक भाषा का नाम दिवेही है, ध्यान रखिएगा। मालदीव का राष्ट्रीय फूल पूछेगा तो गुलाबी गुलाब है वहाँ का। मालदीव का राष्ट्रीय पेड़ पूछा जा सकता है तो आपको नारियल बता देना है। और एक बात, आठ डिग्री चैनल आप याद करिए किसको किससे अलग करती है, तो आठ डिग्री चैनल मिनिकॉय और मालदीव जो द्वीप है इनको अलग करने का काम करती है। मालदीव का अगर आपसे सांसद का नाम पूछ लेगा तो मजलिस होता है। और मालदीव भी पहले आपको पता रखना है कि ब्रिटेन का गुलाम रह चुका था। 1965 में जो आपका डेट है 26 जुलाई, इस डेट को आप याद कर लेंगे, 26 जुलाई 1965 को मालदीव जो है ना ये ब्रिटेन से क्या हुआ था, मतलब अलग हुआ था। जिस तरह से भारत को स्वतंत्रता मिली थी उसी तरह से वे स्वतंत्र हो गए थे, ठीक है। आ जाइए अब क्वेश्चन नंबर 81 पर। यहाँ पर बताइएगा कि बिहार के गाँवों तक वैज्ञानिक खेती को प्रभावी एवं गहरी पहुँच के लिए कौन योजना आरंभ किया गया? ऑप्शन नंबर बी मेरा गांव मेरा गौरव योजना। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 के फाइनल मुकाबले में मैन ऑफ द मैच का खिताब किसने जीता है? सैम करन। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर। बताइए निम्नलिखित में से कौन एक पंचायतों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर बी संविधान का जो संशोधन हुआ था चौहत्तरवां, यह गलत आपका हो जाएगा। पंचायती राज अधिनियम तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। इसमें त्रिस्तरीय पंचायती राज के ढांचा जो है उसका प्रावधान किया गया है और 24 अप्रैल को आप पंचायती राज दिवस मनाते हो। साथ ही साथ option number D C A को आप देख लीजिए। कह रहा है क्या कि राज्य निर्वाचन आयोग पंचायतों का चुनाव संपादित करता है, बिल्कुल बिहार में भी होने ही वाला है।
सभी पंचायतों का कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित होगा। एक पंचायत के भंग होने के छः माह के अंदर नया चुनाव कराया जाता है। बिल्कुल सही बात है। बताइए 84 में कौन सा कथन है जो सही है? तो कह रहे हैं कि वर्धमान महा, महावीर जैन के तेईसवें, गलत हो जाएगा। पता है ना, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक और जो अंतिम तीर्थंकर है स्वामी जी थे, महावीर स्वामी, ये चौबीसवें नंबर पे रहे थे। और जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर का बात करेगा पार्श्वनाथ थे, जो कि काशी के इक्ष्वाकु वंश के अश्वसेन के पुत्र रहे थे। सेकंड कह रहा है कि बुद्ध ने शिक्षा दी कि कर्म का हमारे जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं दिए थे, ये आपका गलत हो जाएगा यह भी, ठीक है। उनका कहना था, बुद्ध ने शिक्षा दिए थे कि कर्म का ही हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ता है। बुद्ध ने आम जनता के लिए ना पूछेगा किस भाषा में नॉर्मली वे उपदेश दिए थे, पाली भाषा आपको ध्यान रखना है। बौद्ध धर्म में ये जो जीवन पर, हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ता है ना कर्म का, ये बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि नहीं है, तो इसे आप दोनों को गलत मानेंगे तो इसीलिए आपका हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर डी, ना ही एक और ना ही दो, दोनों कथन गलत है। निम्नलिखित घटनाओं पर ध्यान देकर कालक्रम के अनुसार आपको यहाँ पे सेट करना है। तो सबसे पहले याद करिए, गरीबी गरीबी हटाओ का अभियान जो है वो कब चला था, यह आपका 1971 में आया था। बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। और हरित क्रांति का जो स्टार्टिंग है वो कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ। लास्ट वाले क्लास में भी हरित क्रांति के बारे में आपको बताया गया था। इस तरह से आप यहाँ पे मैच करिएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका बी है, तीसरा, दूसरा और पहला। सबसे पहले ये सड़सठ अड़सठ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति, फिर आपका बैंक का राष्ट्रीयकरण और उसके बाद गरीबी हटाओ हुआ था। तो इसी तरह से आपको तीसरा, दूसरा, पहला मैच कर लेना है। क्षेत्रीय संगीत और राज्य का कौन सा युग्म सही है, तो ऑप्शन नंबर आप डी देखिए, दिया हुआ है कि बुर्रा कथा ये यहाँ पे आंध्र प्रदेश में होता है, यह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत में मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादन है, तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा ओडिशा। आपको उड़ीसा ध्यान रख लेना है। बताइए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट के पास निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता सेनानी की 28 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? तो option number C, Netaji Subhash Chandra Bose का। भारतीय संविधान का इनमें से कौन सा है जो मौलिक अधिकार से संबंधित है? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, भाग तीसरा आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक मीठे पानी की झील नहीं है? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा सी राइट आंसर, सांभर झील नहीं है, ध्यान रखिएगा। बाद बाकी भीमताल, नैनीताल, इडल ये सारे मीठे पानी के झील में ही आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगरा का किला इन सब में से किसके द्वारा बनाया गया था? 91 का आगरा का किला पूछा। यहाँ जो कुछ कुछ फेमस बिल्डिंग वगैरह है उसे आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अकबर के द्वारा। देखिए जैसे शीश महल है, शीश महल को शाहजहाँ ने, अकबर का मकबरा को जहांगीर ने, पुराना जो किला है इसको शेरशाह सूरी ने, पत्थर मस्जिद पूछा जाता है नूरजहां ने। इन सबको आप जरूर ध्यान रखिएगा। एमनेस्टी इंटरनेशनल का का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर बेस्ड है, कहाँ पे ये बसा हुआ है? तो ऑप्शन नंबर डी लंदन में। ट्रॉफी या फिर कप का यहाँ पे कौन सा युग्म कह रहा है सही है? 93 का देखिए कह रहा है आगा खां हॉकी से और विजय ट्रॉफी क्रिकेट से, यानी कि दोनों कथन आपका सही है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर 93 का बी हो जाएगा। 94 कह रहा है त्योहार और राज्य का सही मैच यहाँ पर करेंगे। 94 का देखिए हॉर्नबिल, ये जो आपका नागालैंड है सही है, ठीक है, हॉर्नबिल त्यौहार नागालैंड में ही मनाया जाता है। लोसांग जो है ना, लोसांग पर सिक्किम में जो रहने वाले लोग हैं ना, भूटिया और जो लेप्चा जनजाति हैं, उनके द्वारा दिसंबर मंथ में कहिए कि मतलब नए मतलब वर्ष के आने के खुशी में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 के जनगणना के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखिए पहला कह रहा है कि भारत की लगभग आधी आबादी केवल पाँच राज्यों में निवास करती है। हाँ बिल्कुल सही। बांग्लादेश तथा जापान की जनसंख्या घनत्व भारत से अधिक है, यह भी बिल्कुल सही है। देखिए भारत का जो आधा आबादी है ना, जिसमें कि उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश, इन्हीं पाँच में लगभग आधा से ज़्यादा लोग निवास करते हैं। कौन सा भारतीय राज्य रासायनिक उर्वरकों की खपत सबसे अधिक करता है? Option D Punjab. Israel की मुद्रा का नाम बताइए। ऑप्शन नंबर ए नई सेकेल। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो ऑप्शन नंबर डी भारत के राष्ट्रपति के तहत की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति अपना इस्तीफा पत्र निम्नलिखित में से किसे सौंपते हैं? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा राइट आंसर, भारत के राष्ट्रपति को। भगवान बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना को कहा गया है ऑप्शन ए महाभिनिष्क्रमण। भारत में प्रकाशित होने वाला पहला साप्ताहिक समाचार पत्र का नाम? ऑप्शन नंबर आपका सी बंगाल गजट। पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में कितने प्रतिशत भाग पर जल की उपस्थिति है? ऑप्शन नंबर सी लगभग 61 परसेंट। हीराकुंड बांध निम्नलिखित नदियों में से किस पर बनाया गया है?
वन जीरो थ्री का ऑप्शन नंबर बी, महानदी पर हीराकुंड बना हुआ है। कहाँ पर? ओडिशा, ध्यान रखिएगा। सिमलीपाल जैव आरक्षित भारत के निम्नलिखित राज्य में से किस जगह पर है? ऑप्शन नंबर सी, ओडिशा में। निम्नलिखित सरकारी निकाय में से कौन सा ग्रामीण ऋण का सर्वोच्च संस्थान है? Option number C, NABARD. Chittor की कीर्ति स्तंभ को किसने बनवाया था? Option number D, Rana Kumbha के द्वारा बनवाया गया था। बताइए कि भारत के संविधान के किस भाग में पंचायतों के लिए प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए राइट आंसर, भाग नौ में। काफ़ी ज़्यादा मतलब आज का जो सीट है आपको बहुत ही ज़्यादा कहिए कि इजी लग रहा होगा, काफ़ी बार इन सारे क्वेश्चंस को आपने देख चुका है। कौन सा गेट प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए भारत के सैनिकों की याद में निर्मित है? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा राइट आंसर, इंडिया गेट नई दिल्ली में जो है। नोबेल शांति पुरस्कार निम्नलिखित में से किस शहर में प्रदान किया जाता है? ऑप्शन आपका हो जाएगा सी राइट आंसर, ओस्लो में, ध्यान रखिएगा। इंडिया ऑफ माय ड्रीम पुस्तक किसके द्वारा? ऑप्शन ए महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था। निम्नलिखित में से किस संस्थान पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा द हेग में है। भारत के पड़ोसी देश म्यांमार का सबसे बड़ा शहर का नाम बताएंगे। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा राइट आंसर, यांगून करके है, ध्यान रखिएगा। भारत का पड़ोसी देश है ना म्यांमार, इसका सबसे बड़ा शहर पूछेगा तो यांगून करके ध्यान रखेंगे। म्यांमार को स्वर्ण पैगोडा का देश कहा जाता है। यहाँ वहाँ की जो जनसंख्या है, काफ़ी लोग हैं, वो बौद्ध धर्म को मानते हैं। और महा यहाँ की म्यांमार की राजधानी पूछेगा तो नायपिएटा करके है, और मुद्रा पूछता है तो आपको क्यात बता देना है। नाभिकीय संलयन के आधार पर गलत कथन को चुनिए। ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। कह रहा है इस प्रक्रिया में भारी मात्रा में नाभिकीय अपशिष्ट टूटता है, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाद बाकी आपका सही है, इसे आप देख लीजिएगा ध्यान से। क्या होता है जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम में यात्रा करती है? ऑप्शन बी, ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होते रहती है। एक एकल कोशिका इन सब में से पूरे जीव को गठित करती है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर, क्लेमाइडोमोनास करती है। एक एकल कोशिका पूछेगा ना तो क्लेमाइडोमोनास जो है ना, इसमें पूरे जीव को गठित करने का काम करती है, ध्यान रखिएगा। एक गैर धात्विक तत्व के स्थिर समस्थानिकों में से एक का उपयोग घेंघा के उपचार में किया जाता है, किसका यूज? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। देखिए आयोडीन जो होता है ना, एक गैर धात्विक तत्व होता है, इसके समस्थानिक में से ना एक का यूज घेंघा रोग के मतलब इलाज करने के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन से द्रव में ठोस के प्रसार का सही उदाहरण है?
पानी में C U S O four की मात्रा, देखिए पानी में C U S O four द्रव में ठोस के प्रसार का सही एग्जाम्पल दिया हुआ है। यहाँ पे समझिएगा, जैसे कॉपर सल्फेट एक शैवाल, जीवाणुनाशक और कवकनाशी होता है। कॉपर सल्फेट में विलयन का रंग पूछा जाता है, नीला आपको बताना होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जीव प्रोटिस्टा जगत से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी पेनिसिलियम आपका नहीं है, बाद बाकी यूग्लिना, अमीबा और पैरामीशियम है। कुएं, नहर, टैंक और नदी लिफ्ट प्रणालियां हैं, ये सभी निम्न के विभिन्न तरीके हैं। ऑप्शन नंबर सी सिंचाई के तरीके हैं। उस ऊतक का नाम बताएं जिसमें पतली दीवार वाली जीवित कोशिकाएं होती है जो बहुत से इंसुलेटर रिक्त स्थान को घेरती है और पोषक तत्वों और पानी को स्टोर करती है। उसका नाम ऑप्शन नंबर सी मृदुतक यानी कि पैरेन्काइमा होता है। नंबर 121 कह रहा है कि 20 ग्राम द्रव्यमान वाले एक निकाय का संवेग निकालिए जिसकी ऊर्जा, जिसकी गतिज ऊर्जा दिया हुआ है कि 10 जूल है। इसे सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर आपका 2 kilogram per second right answer हो जाएगा। लार में इन सब में से क्या, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका एमाइलेज होता है। लार में पूछेगा ना तो एमाइलेज होता है। मनुष्य में 3 जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। कह रहा है दो वस्तुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण बल इन सब में से किस पर डिपेंड करता है? तो ऑप्शन नंबर ए उनके द्रव्यमानों के गुणनफल पर निर्भर करता है। एक निकाय का वेग निम्न द्वारा परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शन यहाँ पे बी, निकाय को, निकाय के जो आकार होता है उनको बदल कर आप परिवर्तित उसे नहीं कर सकते हो। विस्थापन के परिवर्तन की ही दर को क्या कहते हैं पता है ना, वेग कहा जाता है। अगर वेग पूछेगा तो आपको ध्यान रखना है। एक बीमार व्यक्ति से संक्रामक एजेंटों को संभावित मेजबान के रूप में ले जाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? वाहक। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर है। बताइए किसी टैक्सोनॉमी का जनक कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर लीनियस को। इंजन में स्नेहक का कार्य ऑप्शन नंबर केवल हिस्सों को ठंड करना भी होता है, केवल गतिशील हिस्सों में घिसाई को न्यूनतम करना भी होता है, केवल इंजन से। अच्छा, तो यहाँ पे इंजन में जो स्नेहक है ना, इनका सारा काम ये होता है, ठीक है, इसीलिए आपको ऑप्शन यहाँ पे डी टिक कर देना है। पक्षियों में इन सब में से कितना कक्षीय हृदय होता है बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए पक्षियों में 4 कक्षीय हृदय होता है। कॉकरोच के बारे में अगर पूछेगा ना तो आपको 13 कक्षीय हृदय बता देना है।
क्षारीय धातु रखती है, ऑप्शन ए कम घनत्व, सीजियम ऑक्साइड होना चाहिए, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा प्रबलतम क्षारीय, राइट आंसर डी हो जाएगा। नोबेल तेल होता है, ऑप्शन नंबर सी विस्फोटक। निम्नलिखित में से कौन है जो झूठ का पता लगाने वाला मशीन के नाम से आप जिसे जानते हो, option number C polygraph test किया जाता है। क्षारीय धातु सोडियम की जल के साथ अभिक्रिया, जल के साथ जो क्रियाशील का उपयोग है वो क्या है, किस चीज़ के लिए किया जाता है? तो देखिए क्षारीय धातु सोडियम की जल के साथ अभिक्रिया करके ये जो आपका बेंजीन है ना, इसको सुखाने के लिए किया जाता है। बताएंगे कि कार्बोलिक एसिड है, option number C phenol. Urea किसका डायमाइट होता है, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी कार्बनिक यौगिक का। टेरिडोफाइटा में कौन सा अंग नहीं होता है, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी सही जवाब। पूछेगा क्या नहीं होता, देखिए टेरिडोफाइटा जो है ना ये पुष्प में नहीं होता है, इसे ध्यान रखिएगा। बताइए यदि एक अनुवांशिक रोग लक्षण रूप लक्षण प्रारूपी सामान्य किंतु वाहक मादा से कुछ नर संततियों में से स्थानांतरित होता है, रोग है कैसा, ऑप्शन नंबर आपका डी लिंग सहलग्रह अप्रभावी होता है, ध्यान रखिएगा। यदि एक अनुवांशिक रोग लक्षण रूपी मतलब नॉर्मली कहिए कि वाहक जो आपका ये मादा मच्छर होता है उसके द्वारा नर जो मतलब नर जो मच्छर वगैरह होते हैं उनमें अगर मतलब चला जाता है, इसे समझिए ना, तो वह लिंग सहलग्न अप्रभावी मतलब कहलाता है। अटलांटिक महासागर, अब यहाँ पे 37 के बाद 45 नंबर क्वेश्चन देखना है। अटलांटिक महासागर का आकार बताएंगे कैसा है, तो आपको ऑप्शन नंबर बता देना है कैसा अटलांटिक महासागर का आकार, ऑप्शन बी एस आकार का है, ध्यान रखिएगा। मॉन्टेसरी शिक्षा की बुनियादी अवधारणा क्या है, तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी राइट आंसर। क्या है, प्रयोग के माध्यम से स्वयं खोज करना होता है। आज का लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अटल पेंशन योजना से जुड़ने के लिए अधिकतम आयु क्या है। लास्ट नहीं है, इसके बाद एक दो सवाल और आपको देखना है। अटल पेंशन योजना से जुड़ने के लिए अधिकतम आयु पूछा ना, तो ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे सी बताना है 40। और क्वेश्चन बिल्कुल आपके लिए होगा, तीन क्वेश्चन और बचा हुआ है। कह रहा है कि चार्ल्स गुडइयर ने किसका आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा रबर का। बताएंगे कि निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं है, बताइए ओलंपिक में इनमें से क्या नहीं है? तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा सही जवाब, कबड्डी नहीं है। एलोरा में कैलाश मंदिर इनमें से किसका उदाहरण है? 150 राइट आंसर अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता हो तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट वाले क्लास में स्टार्टिंग में ही आपको इसके बारे में बताया जाएगा कि एलोरा में कैलाश का मंदिर मुक्त खड़े मंदिर का, चट्टान से कटे मंदिर का या फिर समुद्रीय तटीय मंदिर का ये एग्जाम्पल है। जो भी राइट आंसर हो आप चाहें तो कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत ही जल्द मिलते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन के साथ।